ये राज मिस्त्री जो है आज भी जो है ये परमेश्र की बहुत सी सही बातों को जो है गलत साबित करते हैं निकम मा ठरादेते हैं और यह उनमे से यो है यह वही लोग आज भी दिखाई देते हैं से चर्चु के अंदर बड़े बड़े लीडर्स के रूप में, बड़े बड़े बिशप के रूप में, बड़े बड़े लोगों के रूप में जो है, वो दिखाई देते हैं। पिरगुमन की कलीसिया का ये आठ्मा भाग है। पिछले संदेश में हमने परकाशिद वाक्प के दो अध्याय उसके सत्वे पस से सिखा था मनना के बारे में। जिया मन्ना के बारे में सीखा था परंतु आज हम सीखेंगे परकाशिद वाक के दो अध्याए 17 ही पस सीखेंगे और वो सीखेंगे कि परमिश्व जो है एक शुएत पत्थर अपने लोगों को देगा और उस पर एक नाम लिखा होगा जिस पर पाने वाले के सिवाए और कोई उसे जान नहीं सकेगा परकाशिद वाक के में से यदि आप प्रिगुमन की कलीसिया के बारे में सीखना चाहते तो परकाशिद वाक के दो अध्याए उसका 12 पत से लेकर 17 पत तक आप पढ़ सकते हैं और अपनी बाइबल में से आप निकाल सकते हैं हम फिर से इस पत को एक पढ़ेंगे परकाशिद वाक के दो अध्याए और उसके सत्रमेपद में जिसके कानोवे सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जो जैपाए उसको मैं गुप्त मन्ना में से दूंगा और उस पत्थर पर एक नाम लिखा होगा जिसे उसके पाने वाले के सिवाए और कोई ना चांद सकेगा इसके रूप रिखा है जिसके कानोवे सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जो जैपाए उसको मैं गुप्त मन्ना में से दूंगा और उस पत्थर पर एक नाम लिखा होगा जिसे उसके पाने वालों के सिवाए और कोई ना चानेगा यहाँ पर जो है हमने तीन पॉइंट हमने देख लिए थे जिसके कानोवे सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जो जैपाए उसको मैं गुप्त मन्ना दूंगा आज हम सीखेंगे और उसे एक श्वेत पत्थर भी दूंगा और उस पत्थर पर एक नाम लिखा होग तो यहाँ क्या कहता देखे पड़ लेते हैं यहाँ कहता आओ हम आपस में वाद विवाद करें तुम्हारे पाप चाहे लाल रंके हो और चाहे अरग्मानी रंके हो तो भी वे उनके समान श्वेत हो जाएंगे उनके समान श्वेत होने का मतलब क्या होता उनका मतलब होता मो पवित्र जियां यानि हम बिलकुल पवित्र और कोमर जो है वो हो परमेश्वर हमें बनाना चाहता है और किनको बनाना चाहता है जो जैपा यानि वो श्वेत का मतलब पहले हम यह समझ लें फिर हम पत्थर को अच्छे से समझ पाएंगे परमेश्वर का वचन क्या कहता है फि बरभ देखे सफेद होती है", जब बरभ गुर्धी है। बरभ आप देखेंगे जब जमा होती ही हुए वह बहुत ज्यदा सफेद होती है। यानि मेरे अंदर वो पवितरता की चमक जो है वो बरप की सफेधी से भी ज़्यादा दिखाई देगी वो पवितरता मेरे अंदर दअफ जो है वो इस बात को कहता है पहने हुए कौन हैं और कहां से आये हैं मैंने उनसे कहा, हे स्वामी तु जानता है, उसने मुझसे कहा, ये वे हैं जो उस महा कलेश में से निकल कर आए हैं, इन्होंने अपने वस्त्र मेमने के लहु से धोकर, क्या करे हैं, शुएत किया है, बड़े ध्यान देने की बात है, परमेश्व का वचन क्या कह रहा है, कि श ही चीवन में आगे बरते हैं, शैतान इतना दुखी कर देता है, इतना परिशान कर देता है, कि बयान से बाहर होता है, परमेश्व जो है, जब हम उन बातों पर और शैतान की बातों पर उन कलेशों पर विजय पराप करते हैं, तो परमेश्व क्या कहता है, इन्होंने अप आपने आपको मेमने के लहू से धोया, यानि आपने आपको येशु मसी के लहू से हमने धोकर शुद और पवित्र क्या है, येशु मसी आये ही इसलिए, कि उसने अपना लहू बाया, ताकि उसके लहू के द्वारा हम क्या हो, हम शुद और पवित्र हो जाए, क्योंकि यहना का मतलब जो है वो पहले मैंने आपको बताए अब शुद्ध पत्थर की बात हम करेंगे जी याँ शुद्ध की बविश्वानी पहले हम देखेंगे बजन सहिता 118 उसके 22 पत में राज मिस्त्रियों ने जिस पत्थर को निकम्मा ठराया था वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया अब देखें राज मिस्त्रियों ने जिस पत्थर को निकम्मा ठराया था वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया अब ये किस की बात हो रही है ये प्रवियेश्यों मसी की बात हो रही है देखें ध्यान दीजेगा शुद्ध पत्थर का मतलब क्या है यानि ये प्रवियेश्यो मसी है जिया आप लूका 20 का 17 पड़े यहां लिखा है उसने उनकी और देखकर कहा फिर यह क्या लिखा है जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकाम मा ठराया वोई कोने के सिरे का पत्थर हो गया देखे यहां पर प्रभी यहोदी और फरीसी और बहुत से लोग उससे बा फाउंडेशन जो है फाउंडेशन की नियो हो गया कौन किस फाउंडेशन की बात कर रहा है उस आत्मिकता के फाउंडेशन की बात कर रहा है उस आत्मिक जीवन के नियों की बात कर रहा है जो मेरे और आपको जो है प्रभी येशु मसी के आपके आत्मिक घर जो है आप नह बनते चले जाते हैं तो आत्मिक घर आप कैसे बनते चले जाते हैं आप कैसे बनेंगे उसका फाउंडेशन जो है फाउंडेशन का जो पहला पत्थर है कौन है मसी बिना मसी के आप आत्मिक घर नहीं बन सकते हैं हमारी फाउंडेशन का जो पहला पत्थर है वो प्रभी येश यहां पर मतलब है जो धरम के ठेकेदार हैं जी यहां मैं धरम के ठेकेदारों की बात करो यहां पर राजमिस्त्रियों का आर्थ है धरम के ठेकेदार हैं जो अपने डिसीजन लेते हैं नहीं ऐसा नहीं करोगे वैसा नहीं करोगे यह सही है जो हम कह रहे हैं वो सही है आप गल ये आज भी ये राज मिस्त्री जो है आज भी जो है ये परमिश्व की बहुत सी सही बातों को जो है गलत साबित करते हैं निकम्मा ठरा देते हैं और ये वो उनमें से ये जो है ये वो ही लोग आज भी दिखाई देते हैं चर्चो के अंदर बड़े-बड़े लीडर्स के हैं सब एक साथ याद आजाएंगी पूरे जीवन की जितनी भी कताएं इन्होंने अपने जीवन में लिखी हैं सब एक साथ याद आएंगी परमेश्व का वचन जो है वो इस बात को कहता है आप मेरे साथ निकाल सकते हैं जब आप परमेश्व के वच्छन की बात करते हैं तो पहला पत्रस और उसका दो अध्याए और उसका चार से साथ पत्तक बड़ा ध्यान से देखेगा यहां के लिकाए उसके पास आकर जिसे मनुश्रों ने तो निकम्मा ठराया परन्तु परमेश्व की निकट चुना हुआ और आत्मिक बलीदान चड़ाओ जो येश्व मसी के द्वारा परमेश्व को ग्रण है इस कारण पवित्र सास्त्र में भी आया है देखो मैं सियोन में कोने के सिरे का चुना हुआ और भवमूल पत्थर धरता हूँ और जो कोई उस पर विश्वास करेगा वे किसी रिती से लज चित नहीं होगा अता तुम्हारे लिए जो विश्वास करते हो वे तो भवमूल है पर जो विश्वास नहीं करते उनके लिए जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठराया वो इकोने का स्राम है यहां यह किसके लिए बात हो रही है यह प्रवी येश्व मसी के लिए बात हो रहे हैं और यहां पर क्या है हम भी आत्मिक घर बनते जाते हैं मगर उस आत्मिक घर की जो बुनियाद है जो नियू है उसका पहला पत्थर जिसको धरम के ठेकेदारों ने निकम्मा ठरा दिया आज भी निकम्मा ठराते हैं वो हमारा आत्मिक घर का जो है वो फा पड़ाना शुरू करेंगे कि जिस वो गुद्धिमान व्यक्ति है जिसने अपना घर चटान पर बनाया और हमारी चटान कौन है प्रविये शुमसी है यहां बहुत समझने वाली बाते हैं और आज हमारे जीवन में यह बहुत सी चीजे जो हैं वो दिखाई देती हैं कि वो श इस्रैलियों के भी कोने का मतलब फांडेशन है वो इस्रैलियों की भी आत्मिकता का फांडेशन है वो हम जैसे आंचाती के लोग जो हम आंचातियों में से निकल करा हैं हमारी आत्मिक जीवन की भी फांडेशन का जो है वो बहुमूल पत्थर है वो जीवित पत्थर है और क्या लिखका हुआ है और उसे श्वेद पत्थर दुंगा यहां श्वेद पत्थर देने का अर्थ क्या है कि वे हमें भी एक पवित्र पत्थर बना देगा यानि पवित्र पत्थर बनाने का मतलब है कि वो हमें भी एक आत्मिक घर बना देगा पवित्र घर बना देगा परमे गर में वो नियों का पथर नहीं होगा पवित्रात्मा नहीं है और यह घर जो है इसकी जो Foundation का पहला पतर है वो प्रवियेशुमस है अगर है तो सही में आप परमेश्वर का घर है परमेश्वर आपके अंदर है और पवित्रात्मा आपके अंदर है यदि आप Foundation का पहला पतर आप में नहीं लगा है तो परमेश्वर आपके अंदर नहीं है पवित्रात्मा आपके पहला पत्र दो के पांच में लिखा तुम भी आप जीवते पत्थरों के समान आत्मिक घर बनते जाते हो जिससे याजको का पवित्र समात बनकर ऐसे आत्मिक बलिदान 나서 कि येशु मसी के द्वारा परमेश्य को ग्रान है अब कौन से आत्मिक बलिदान हम चड़ाने जो प गरन करेगा जब पर्भव येशुमसी हम नहीं में होगा। यहां परमेश्व का वचन इस बात को बताता है। और यह आत्मीघर क्याया। पहला तमिथी। 3 का 15 कि यदी मेरे आने में देर हो तो तू जान ले कि परमेश्व का घर जो जीपते परमेश्व की कलीसिया है और जो सत्त का खंबा और नेव है उसमें कैसा बरताओ करना चाहिए कि सब्से बड़ी वात क्या है परमेश्व का वच्ण कर रहा है कि जीफते-परमेश्व का घर क्या है। जीफते-परमेश्व की जो कलीसिया है। अब कलीस्या कौन सी है? ये कलीस्या, मैं पहले बता चुका हूँ, ये जो कलीस्या है ना, ये जो अपने अपने नाम रख लिये हैं और रिजिस्टेशन करा लिये हैं, कोई कलीस्या नहीं है. विश्वासियों के समू को, जिनके बीच में, जिनके जीवन में प्रभी मसी का पवित्र आत्मा कारे करता है वो कलीसिया के अंदर यानि दुलन में चुने गए लोग हैं और वो कलीसिया कहलाई जाती विश्वासियों के समू को ऐसे लोगों के समू को चाहे वो कहीं पर भी रह रहे हों ऐसे लोगों के समू को निकाल कर वो एक तेजस्वी कलीसिया जो है वो तैयार करेगा फिर लिखा है उस पत्थर पर एक नाम लिखा होगा जो पाने वाले के सिवाए और कोई ना जानेगा सीधी सी बात है जब वे हमें अपने समान जीवित और पवित्र पत्थर बनाएगा तब हमारे ही उपर उसका आत्मिक और स्वर्ग्य नाम होगा जिसे पाने वाले के सिवाए और कोई ने जाए लेके दियान दीजेगा कि एक नाम प्रभी ये शुमसी का लिखा होगा और उस वो सिवाए जो जिसको वो नाम दिया जाएगा यानि आप पत्थर हैं उस पत्थर पर एक नाम लिखा हो और आपके सिवाए अगर आपको मिला है तो आप जानेंगे मैं नहीं जान पाँगा यानि मुझे मिला है तो मैं जानूँगा आप नहीं जान पाएगे और हमें एक नाम दिया गया है। जब आप प्रेरितों के काम चारद है, उसके बार्मेपद में पढ़ेंगे तो यहां लिखा है, किसी दूसरे के द्वारा उधार नहीं क्यूंकि सुर्क के नीचे, मनुष्यों में और कोई दूसरा नाम नहीं दिया गया, जिसके द्वारा हम उधार पा स इस नाम को नहीं करते हैं। उस नाम को nekrrtë है, तो दूसरा नाम को पाकर हम क्या करेंगे। कर रहे हैं उसकी पवित्रता को बनाई नहीं रखने तो कहां से मिलेगा यह दिहान रखने वाली बात है और परमेश्व का वचन क्या कहता है एर्मिहा सत्रा और उसके नो पद में क्या लिखा हुआ है कि मन तो सबसे अधिक धोगा देने वाले वस्तों में हैं उसमें आसाधा यह रोग लगे हैं ऐसे रोग लगे हैं जो कभी खतम नहीं पहले वह रोग तो ये शुमसी नासरी के नाम से दोग करने हैं पहले वह रोग तो धोले जो रोग लगे हुए है जो बिमारिया लगी हुई है हमारे दिल में है जो दिल हमारा है नहीं प्रभी ये शुमसी के बै लिखाए कि हम क्या हैं? हम पवित्रात्मा का का गर है, परमेशर का वचन कहता है. हमारा नाम जो है, वो प्रभु येश्यो मसी नाम हमारे अंदर है. अगर हम मेरे प्यारे भाइयो वेनों, यदी हम उस नाम को पाना चाहते हैं, जिसको पाने वाले के सिवाए और कोई नी जानेगा तो जो नाम हमें इस समय मिला है अर्थाद येशु मसीम नासरी का नाम उसकी करीमा, उसकी सामर्त, उसकी पवित्रता और उसकी सारी बाते हमारे चीवर्ण में दिखाई देना चाहिए तब हमें वो नाम मिलेगा इस स्वचन के दोरा प्रवह हम सब को आशिते हैं